नमस्कार बहुत स्वागत है आपका तावर तोड खबरे में मैं हूँ आपके साथ अमित शर्मा खबरों की शुरुवात करेंगे फटा फट अंदाज में करोला महमारी की वजह से बंद हुए मुख्यमंतरी के जनता धर्बार को आदके शुरू की है अब जनता दर्बार लगाया जा रहा है जनता दर्बार के आम जनता और कार्यकरता की शिकायत तुनी जाएगी तुश्काल इंस्तारां के लिए समस्या का निरा करने समय के हो सब्सक्राइब चित्रफूट के दिन दयाल उफाध है रिसर्फ पाउंडिशन में राज़्टी समस्या की बैठा की वो फिर्टा का अंदाजा इस बात से लगाए जा सकता है कि गरीज़ी फिलुमेटिंसे तारिक बैठाग में रियल या वर्ट्वाल किसी भी तरह से शामिल लोगों को हिदा सब्सक्राइ दी गई है कि वो अंदर की किसी भी बात का बाहर जिक्रन न करें मन्थन के दौरान देश में चर्फित सबसे एहम उद्दों के लिए मास्टर फ्लान बनाने की दिश्वा में काम चल रहा है UP ATS को आतंग्यों के पास से कई प्रमुख जहरों के नक्षजे बरामद हुए है आईुध्या के राम मंदर के आसपास की रेकी के नक्षटे आतंग्यों के पास से मिले हैं और कासी और मतुरा जैसे धार्मिक इस्तलों के नक्षे ATS को आतंजियों की फास्त मिले हैं। नक्षो में अलग-अलग पॉइंट से चिनित किया गया है टेलिग्राम और वीडियो कॉल, वाट्सेप कॉल की चैटिंग भी ATS की हाथ लगी है जिसके आधार पर जांच को आगे बढ़ाया जा रहा है ATS में पिछले 24 घंटों में 10 से अधिक संदिग्दों को हिरासत में लेक अतर प्रदेश में नम निर्वाचित जिला पंचायत अध्यक्ष और सदस्यों को आज पद और गोपनियता की शपत दिलाए गई शपत ग्रहेंट समारों के बाद जिला पंचायत अध्यक्ष और सभी वाट्ट प्रितन भी अपना काम शुरू कर चुके हैं जनसंख्या नियंत्रन की नई नीटी को लेकर संभल के सफा सांसर डॉक्टर सफिकुर रह्मान बर्क ने बीजेपी सरकार को घेरा है उन्होंने कहा कि मोधी योगी और मोहन भावात के बच्चे नहीं है और अब वो सारे हिंदुस्तान के बच्चे पैदा नहीं करने देना च पैसला लेना चाहिए बड़े बुद्रकों से सलहा मच्वरा जरूरी है खुर्चित ने कहा कि दिल साफ होना चाहिए हनुमान जी ने दिल खोल कर दिखाया था कालिक होगी तब ही चुपाएंगे अगर दिल साफ होगा तो चुपाने की जरूरत नहीं पड़ेगी उत्तर प्रदेश में राजनितिक पारा शरम पर है कॉंग्रेस अब हर रोज योगी सरकार से शिक्षा, रोजगार, अबराद और छात्र युवाओं के बुद्दे पर पांत सवाल करेगी वही कॉंग्रेस प्रवक्ता अशोप तिंग ने बीजेपी सरकार पर वादा खिला शियादव ने भारती जंदा पार्टी पर पंचाय चुनाव में गुंडागर्दी के आरूप लगाये तो यूपी सरकार के प्रवक्ता और MSME मंतरी सिधारत नाज सिंग ने भी उसी अंदाज में सीखा पलतवार किया, उन्होंने कहा कि गुंडों की पार्टी कहलाने वाली नकेल कसने का काम किया है, इसी वज़ा से प्रदेश में स्टांदी पून तरीके से पंचाय चुनाव हो सके, उन्होंने कहा कि समाजवादी पार्टी अपना जनाधार खोच चुकी है, अपनी करारी हार से तिल मलाए अकिलेश कुछ भी बयानबाजी करने से नहीं चुक रह सुहेल देव भारती समाज पार्टी के रास्ट्री अध्याष ओम प्रकाष राजवर ने कहा कि आम आदमी पार्टी के नेता और दिल्ली के मुक्षमंत्री अर्विंद केजरिवास से कडवंधन को लेकर मिरनायक बात्रीत होगी, राजवर ने कहा कि वो 17 जुलाई को दिल् सुहेल देव राजवर ने दावा किया कि समाजवादी पार्टी से कडवंधन को लेकर भी प्रारमिक इसकर पर बात्चीत हुई है, वहीं बात्चीत के परिणाम को लेकर पूछे जाने पर कहा कि अभी प्रारमिक इसकर की बात्चीत हुई है अमेठी सांसद और केंदरी मंत्री अमेठी स्मृती इराणी आज एक देव से दोड़े पर है नम निर्वाचित पंचायत अध्याक स्वाकेश अजर अग्रहरी और साथी पंचायत अधस्कों के सपत ग्रहन कारिक्रम में शानिक होई उतर प्रदेश में रविवार को अलग-अलग जिलों में आकाशी विजली की चपेट में आने से 41 लोगों की मौत हो गई जब कि कई लोग गंभीर उन से जुलस गए प्रयागराज में अलग-अलग जगों पर आकाशी विजली गिरने से दो मासूम बच्चों शहिद, 13 लोगों की मौत हो गई, 8 मविची भी आकाशी विजली गिरने की विज़ों से मारे गए कीम यूगी ने दिला प्रशासन को ततकाल मौके पर पहुंच कर सहायता प्रदान किये जाने और घायलों का समुची तिलाज के लिए आदेश जारी किया है उत्तर प्रदेश में बीदे 24 घंटे में 125 नय मरीजों की पुस्टी हुई है जबकि 134 मरीज स्वस्ट होकर डिस्टार्ब हुए है 30 अपरेल के बाद से एक्टिव केस में लगातार जिरावट हो रही और वरतमान में 1594 एक्टिव केस है पिसले 24 घंटे में 29 दिलों में संकरमन का एक भी नया केस नहीं पाया गया जबकि 45 राज्यों में काई अंक में मरीज पाय गये केवल एक ही जनपद ऐसा रहा जहां दहाई अंक में कोविड संकरमित मरीजों की पुस्टी हुई उत्तरप्रदेश में कोरोना महामारी की दूसरी लहर की स्थिती नियंतरन में है बीते 26 घंटे में 2,40,000 कोविड सेंपल की जांच की गए और पॉजिटिवीटी दर शूले दिशमलव 4 पीस दी रही कुरोना केस अंकम होने के बाद नाइट कर्फ्यू में भी बदलाव किया गया है अब आज में रात 10 वजे से सुभा 6 वजे तक नाइट कर्फ्यू रहेगा इसके पहले ये रात 9 वजे से सुभा 7 वजे तक था आज से पहले लखनों मेट्रों की सिवाएं पहले की तरह सुबाच चाहे वज़े से रातरी दस विजे तक उपलब रहेंगी विकेंड परिफ्यू की वज़त के शिनिवार और रज़िवार को मेट्रों सिवाएं बन रहेंगी अब इठी के जामू थाना चेतर के डेबरा गाओं में लगबग 20 दिन पहले युवदी को भगा कर ले जाने का मामला सामने आया था जिसके बाद युवदी की संदिक परिश्थितियों में मौत हो गई वही परिजुनों ने हत्या की आशंका चिताई है साथ ही परिजुनों का कहना है कि उन्होंने थाने में युवदी की कुम्सुद्गी की सिकायट पहले ही की थी लेकिन पुलिस ने कोई कारवाई नहीं की बरीली में पटेल चौक के पास एक ओटो रिक्सा चालक की महिला से पर्स लूटने की वारदाथ PCTV में कैद हो गई लेकिन फिर भी पुलिस ने अभी तक कोई कारवाई नहीं की जिसके बाद SSP की सक्ती के बाद पुलिस ने खोजबी शुरू कर दी है उन्नाव के बांगर मौँ शेतर में रफ्तार का कहर देखने को मिला है जहां एक तेज रफ्तार कार डिवाइडर से टकराने के बाद पलट गई आजसे में कार चालक गंभी रुट से खायल हुआ जिसे जिला स्पताल इलाज के लिए भी जा गया हरदोई के शहबाद कोतवाली शेतर में कपड़े और टेलिकॉम के दुकान में शौर्ट सर्किट से भीशान आग लग गई आग लगने से लैप्सटॉप और मुबाइल एसस्ट्री सही पलाखों का सामान चलकर खाक हो गया सीतापूर के मुण्शी गंज की धनी आवादी वाले इलाके में एक अजगर मिलने से लोगों में हड़कम मच गया तब ही इलाके के लोगों ने वन व्भाग को सूचना दी जिसके बाद वन व्भाग के करमचारियों ने इजगर को पकड़ कर जंगल में छोड़ दिया कुशिनगर के नेववा नौरंगया ब्लॉक में स्वास कर्मियों की घोर लापरवाही सामने आई स्वास कर्मियों ने एक महिला को कुछी मिनट में के अंतराल में वैक्चिन का दूसरा डोस भी लगा दिया जिसके बाद लापरवाही की शिकार हुई महिला को साइड इफेक्ट का डर सता रहा है काजियबाद में मुराद नगर प्रीत विहार कॉलोनी के खाली प्लॉट में एक लापता युवक कच्वा मिला है पिता ने अपने बेटे की थाने में कुछुची की रिपोर्ट दिखाई थी जिसके बाद पुलिस ने शम को कबजे में लेकर पोश्माटम के लिए भेज दिय हर दोई में डॉक्टर द्वारा एंबुलेंस कर्मी से अब अधरता और मार्पीट करने के मामले में सभी एंबुलेंस कर्मियों ने इकठा होकर जिला महिला अस्पताल में जमतर हंकामा किया वही स्यूचना मिलने पर ACMO मौके पर पहुंचे और कारभाई का भरूसत दिला क कर मामले को शांद कराया इटावा में एस्पी सिटी प्रशांद कुमार पर हमले के मामले में मुकदमा दर्श कर लिया गया है आपको बता दे कि कल ब्लॉक प्रमुक्ष जुनाव के दोरान एस्पी को ठपर जड़ा था इसके बाद हिस्पी स्टीटर भासपा नेता विमल काजगंज में पुराने रंजिश में हमलावरों ने दंपत्ती को रास्ते में घेर कर गोली मार दी जिससे की पेट में गोली लगने से महिला गंभी रुष से खायल हो गई इसके बाद महिला को आनन पानन में अस्पताल में भरती कराया गया वहीं गाउं के ही दो लोगों पर गोली मार कर भाग जाने का रूप है मुझफर नगर में मेरट रोड इस से बैंकट हॉल में नवनिर्वाचित रास्त्री अध्यक्ष अशोग अगरवाल का आई-ई-ए मुझफर नगर शेप्टर के अध्यक्ष बिकुल भंतांगर से स्वागत किया साथियों के टीम और बहुत ज्यादा फिक्ष्टाएं नहीं रहती है मुझफर नगर चैप्टर की ने जो समस्क्याएं उठाई है वह बहुत मैदपूर्ण है और वो उनको शीवरी पुरा करने का प्रयास करें कि उप्मोकिमंत्री केशर प्रसाद मौरी मुरादाबाद की सरकिट हाउस पहुं लूटी हुई चेन और 315 बोर के दो तमंचे भी बरामत किये हैं बांदा के थाने में हुई बेईज़दी से शर्मिंदा होकर महिला ने घर लटकर रिलिंग में लटक कर सुसाइड कर लिया जिसे उसने पेस्बूक पर लाइब भी किया महिला की दो बेटियों में से एक रि उर्णपुरुगा शाहिद मयूर विहार से किरफ्टार कर लिया गया है वहीं सूरे मामने माउमने मब तक कुल साथ लोगों किरफ्टारी हुई है गाजियबाद और शाहाबाद खाना शेत्र में घरों और बंद पड़ी धुकानों में चोरी करने वाले दो चोर गिरफतार कर लिये गए हैं और अरोग्यों के पास ये 12,000 उपे नगत तमंचे और कुछ चोरी के समान बरामद हुए है बारबंकी के फतेपूर थाना शेत्र में सिद्ध एक लॉन में बार बालाओं के अस्वील डांस का वीडियो वायरल हो रहा है वीडियो में बार बालाओं के साथ ग्राम प्रदान शिवकुमार और BDS चतर से भी ठुमके लकाते में ज़रा रहे हैं अमेठी के फीबर फूर थाना शेत्र के खाना पूर गाओं में संदिग्द परिस्तियों में पेड़ से लटका एक युवक कश्रम मिला तूसना मिलते ही पोलिस में मौकी बर पहुंच कर चब को कबज में लिया और पोस्पाटम के लिए भीचा है राय बरिली के हर्चंदपूर थाना शेत्र के भीरा गाओं में जमीनी विवात को लेकर युवक नेपने ही भाई भावी पर लाटी डंडों से जानलेवा हमला कर दिया जिसके बाद दोनों घायलों को इलाज गिले स्पता ले जाए गया उन्नाओं में सीडियों की गुंड़ाई के चलते पूरा पत्रकार समू एक साथ उतर आया पत्रकारों का कहना है कि अधि सीडियों पर कारवाई नहीं की गई तो मुक्तमंतरी आवास पर पत्रकार भ्रहद ना देंगे इसके पहले भी दिव्यांचु पठेले पढ़ाई के लगनों में सपा कारले के बाहर लगी होडिंग्स चर्चा का विश्या बनी हुई है होडिंग्स में बड़े दावे किये गए हैं पहला कि अगर सपा की सरकार बनी तो दस लाग विरुसदारों को नौकरी दी जाएगी और दूसरा वादा 300 यूनिट पिरी विजली देने का राश्पी स्वेम सेबक संग के प्रचार विभाग हरनंदी महानगर द्वारा सोशल मीडिया के सदबूख विशे पर कारिश्चाला का यूजिन किया गया जिसमें मेरट प्रांथ प्रचार प्रमुग डॉक्टर अनिल और गाजियबाद विभाग के प्रचार प्रमुग जिसके बाद सपने तक गौरफ के खिलाब बढ़ी थाना शेत्र में गंफीर धाराओं के तहित मुकदम दर्च कर लिया गया है मत्रों में नावागत जिला अध्यष के लिए स्वागत तमारों का यूजिन किया गया जिस दोरान ट्रालोस के कारेकरता रामवेर भरंगर और बच्चन पहलवान की बीच लात और भूंके चले हरदोई में मामली सी वारिष के कारण जिला थाने में पानी भर गया जिसके चलते अब पुलिस कर्मियों और परियादियों को दिक्कतों के सामना करना पट रहा है कानपूर दिहाद के थाना डेरापूर शित्र में ग्रहकलेश के चलते युवक ने मंदिर में भगवान की मूर्थी के सामने खुद को गोली मार कर आत्मस्या करने की कोशिश थी तूशना पर पहुंची पुलिस ने युवक को जिला स्पताल में भरती कराया उनाव के बरास घवर थाना शित्र में आकाशी बिजली गिवने से दो मासुमों की मौत हो गई दरसल दोनों मासुम केट में खेल रहे थे तबी यहादसा हुआ हादसे के बाद से गाउं में हड़कम है बलिया के नक्पुरा गाउं में दबंगों ने गरी वसाय परिवार का घर उजाड़ दिया परिवार भीक मांग तरहा परों की एक नहीं सुने गई विरोज करने पर दबंगों ने लाठी तंडों से परिवार को बीटा जिसका वीडियो सोचल मीडिया पर वायरल हुआ कानपूर के चगीरी थाना चेत्र में पॉलिस में लाकों की अवैद मचली पकड़ी है पुलिस में मचलीयों से भरे दो ट्रक पकड़े आप बता दे कि मचली की खेप को कलकतकर के काजिया बाद ले जाय जा रहा था हर्दोई के अर्वल थाना चेत्रे के नावपुर्वा गाउं में एक नविवाहिता का कमरे के अंदर फांसी पर जूलता शाम विला अग्रामेनों की सुछना पर पहुंची पुलिस ने शब को कबजे मिलेकर पोस्ट माटम विले भेज दिया है नविवाहिता के माईके बालों ने ससराल जनों पर पुतरी को मार कर फांसी पर लटका देने का आरूप लगाया है मृत्का की भाई ने बताया कि उसकी बहन को तहेज को लेकर हत्या कर सब को फांसी पर लटका दिया उनसा डिजार शिक्षा का भरतिया भ्यारतु ने मुख्यमंत्री आवास पर धरना प्रदर्शन किया इस तुरान उन्होंने जमकर नारे बाजी की वही सुरक्षा को देखते हुए भारी पॉलिस भल भी मौदूत रहा आतंगी कनेक्षन के बाद कानपूर में अलर्ट जारी कर दिया गया है जिसको देखते हुए कानपूर बॉर्डर पर चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है और पुलिस तंतीजों की तलास में कई जगाशा फेमारी कर रही है बुंडा के नंदौर गाउं में जमीनी विवात के चलते मौदूदा बीडी सी के भरिवार का घर जेसीबी मशीन से उजार दिया गया तुछना देने पर देर से आई पुलिस में जेसीबी मशीन संग एक को हिरासत मिलिया तो वहीं समाजवादी पार्टी के पूर्व टैबरेट मंतरी ने खटना का वीडियो वाइरल कर दिया चत्रकूर्ट के भरत कूप में नशे में एक दोत स्कॉर्फियो चलक ने दो बाईकों को टक्कर मार दी जिसमें छैलोग बुरी तरह दखमी हो गए इस खानी निवासुनी सभी खालों को जिला स्पताल में भर्टि कराया आगरा के थाना अच नेराच चिद्र के मगुर्रा गाउं में गोलिया चली जिसमें किजवा को कमर में गोली लग गई जिन एलाज गिले जिला स्पताल में भर्टि कराया गया मारफीट की सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंची पोलिस में चार लोगों को हिरासत में ले लिया और इंसा को देखते हुए गाउं में भारी पोलिस बलते नाथ है पीली भीट जनपद में चुनाव ड्यूटी से थकी हारी पोलिस का अमानवी चेहरा देखने को मिला जहां दरूगा ने गर्म दूद के भगोने को ऐसी लात मारी की दूद विक्रिता बुरी तरह ज्रवस गया दूद विक्रिता विक्लां गया और दूद बेचकर अपने बच्चों का पालन पोशन करता है दरूगा की समानवी हर्कत को देख इलाके के लोग आक्रुष्टित हो गए और शेरपूर कला रोड पर जाम लगा कर पोलिस की खिलाफ रोड पर दर्शन किया फिलिभीत में बाक के हमले में दो लोगों की मौत होगी जबकि तीसरे युवक ने पेड़ पर शड़कर अपनी जान वचाई तूचना पर टाइगर रिजर्व के अधिकारी मौके पर पहुंचे महीं शब को कबजे में लेकर अभी चांच परताल चारी है हरदोई की शाहबाद तहसील में तैना संग्रा सिवक ने तहसील में बने आवाज में फांती लगाली पुलिस ने कमरे का दर्वाजा तोड़ कर शब को कबजे में ले लिया वहीं पुलिस के तूचना मिलने के बाद परीजन भी मौके पर पहुंच गये कन्नोज में थाना स्वरीक शेद्र के सरदारपूर गाओं में अग्याज चुरुने पूर प्रथान के घर से नगदी सहित लाकों के समानों पर हाथ ताफ कर दिया वहीं सूचना मिलने पर पहुंचे शित्राधिकारी और पुलिस मामले की जाच परताल में है लखनों के पेट्रोल और डीजल की बढ़ती के मितों के खिलाफ कॉंचर नारे बाजी की वहीं प्रथान को देखते हुए कई थानों की फोर्स मौखे पर मौजूद रही प्रदर्शन के तोरान पुलिस और कॉंग्रिस कारिकरताओं में जड़प होई जिसके बाद पुलिस में कारवाई करते हुए कॉंग्रिस कारिकरताओं को ग्रफ्तार कर लिया है पुलिस का कहना है कि कॉंग्रिस के कारिकरता सड़क जाम कर प्रदर्शन कर रहे थे विजनौर में स्वास की भाग द्वारा की गई नजबंदी पेल हो गई तरसे लेक महिला ने 6 महिने पहले नजबंदी कराई थी जिसके बावजूद वह गर्ववती हो गई यह मामला थाना सियोहारा के छी एच्पी इलाके का है बांदा के राजके मेडिकल कॉलिज में ऑक्सिजन प्लान का जिलादिकारी आनंद कुमार शर्मा ने शुभारम किया ऑक्सिजन प्लान का शुभारम होने के बाद जनबर बास्यों को अब भढ़तकना नहीं पड़ेगा 12 मंगी की काशीराम कॉलोनी में पत्ली को आपत्ती जन्र के सिटी में देखकर पती ने चौती मंदिल से फेक दिया जिसे पत्ली की मौके बरी बहुत होगे पोलिस आरूपी पती को किरफ्तार कर मामली की जांस में जो पेई है मौके मंत्री पुशकर सिंग धामी ने कावड यात्र कोले कर बड़ा वयान दिया और हुने कहा कि बात आथ्था की है लेकिन लोगों की जिंदगी भी दाव पर है भगवान को भी अच्छा नहीं लगेगा यदि लोग कावड यात्रा के कारण कोबिट से अपनी जान का बात देता है हरिद्वार की बहादराबाद टोल प्लागज़ा पर किसानों ने एक प्रेस वारता आयुजित कर धरने पर बैठे किसानों पर किये गए जानने बाँ हमले की साजिश का आरूप लगाया साथ ही पुलिक प्रशासन पर कई गईंभी आरूप लगाया कैबिनेट मंतरी सत्पाल महाराज में उत्राखंड यूद धिस्मारक शौर इस्थल पर शहीद चैनिकों के सम्मान में चंदन विरिष्टा रूपन किया वहीं शहीदों को श्रद्धा सुमन अरफित करने के लिए महाराज ने कहा कि शहीद वीरों की स्मृती चंदन के समान समाज को प्रेरित और सुमंधित करती रहे यही इस चंदन विरिष्टा रूपन की भावना है दिल्ले के मुखे मंतरी अरविंद केजरिवाल उत्रखंड में आम आदमी पार्टी की सरकार आने पर 300 यूनेट विजनी मुफ्त देने की खोशना कर चुके हैं वहीं दूसरी तरफ बीजेपी सरकार के उर्जा मंतरी हरस के ग्रावत पहले एक एबरेट में पस्ताव लाकर 100 यूनेट विजनी मुफ्त देने का एलान कर चुके हैं मुट्भेड के दौरान पूलिस की ओर से कई पारिंग में एक बदमाश घायल हो गया जिसे उप्षार के लिए जलस पताल में भर्दी कराए गया मुट्भेड के दौरान दूसरा बदमाश मौके का फायदा उठाकर फरार हो गया आपको बता दे कि बदमाशों ने रोड़की और देहरदुन में महिला से लूटपाट की थी वहीं पुलिस की ओर से घिरबंदी के बाद आरुपी ने सेंगल मिशनल ले अपी थी और अब खबरे विस्तार से देखेंगे मुख्यमंत्री योगी आदितिनात ने नई जन संक्या नीती 2021-30 जारी कर दी है जिसमें नवजात मृत्यूदर और मात्र मृत्यूदर को कम करने की कोशिश है 11 से 19 वर्ष के किशोरों के पोशन शिक्षा और स्वास के बेहतर प्रबंधन की विवस्ता भी की जाएगी ऐसे में क्या है इस पूरी नीती का मतौदा देखिये खात रिपोर्ट में उत्तर प्रदेश देश का सबसे ज़ादा आबादी वाला राज्य जहां की जनसंख्या तै करती है देश की राज्यनीती तै करती है दिल्ली की कुर्सी तै करती है देश का प्रधान मंत्री उत्तर प्रदेश की जनसंख्या जो सियासत है जनसंख्या जो राज्यनीतिक ताकत है सूबे में विधान सभा चुनाव दहलीज पर हैं लेकिन उससे पहले यूपी की आबादी पर कानूनी नकेल की नीव तयार की गई है अज मुख्यमंत्री योगी आदित नात ने आबादी पर काबू उपाने के लिए नई जनसंख्या नीती का अनावरण किया है नीती की शकल में राजी विधी आयोग ने ड्राफ्ट तयार कर लिया है इस ड्राफ्ट से आप समझ पाएंगे कि जनसंख्या पर नियंत्रण करने वाले नियम कानून कितने सक्थ हो सकते हैं अगर दो से जादा बच्चे होते हैं तो आपको सरकार की कई योजनाओं से बंचित रहना पड़ सकता है सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी सततर सरकारी योजनाओं का लाब भी आप नहीं उठा सकेंगे जबकि एक बच्चे पर बीज सल तक मुफ्त सिक्षा, इलाज और भीमा की सुविधा होगी नस्बंदी कराने पर प्रमोशन समेथ कई सुविधाई मिलेंगी सरकारी कर्मचारी को शपत पत्र देना निवार्य होगा तीसरे बच्चे पर निकाय चुनाव नहीं लड़ पाएंगे दो बच्चे वाले परिवार को पानी बिजली टैक्स में छूट राज विधी आयोग का ये ड्राफ्ट सरकार के निर्देश पर तयार नहीं हुआ है बलकि आयोग ने खुद कदम आगे बढ़ाया है इस ड्राफ्ट को राज विधी आयोग ने वेल साइट पर अपलोड किया है जहां 19 जुलाई तक इस ड्राफ्ट पर जनता की राय भी तलब की गई है अगर बात करें हम उत्तर प्रदेश की जन संख्या की तो 2001 में हुई जनगर्णा के हिसाथ से यूपी की आबादवी 16 करोण 62 लाग सी जिसके बाद जनगर्णा रिपोर्ट में 2011 में 20 करोण के उपर पहुँच गई ये आबादवी लगातार तेजी से बढ़ रही है कानून के मौजूदा ड्राप के मुताबिक ये विधयात राजपत्र में प्रकाशन की तारीख से एक साल बाद लागू होगा लेकिन ये जन संख्या बड़ी समस्या बन कर सामने आ रही है अस्पतालों में बैड हो या फिर सिक्षा रोजगार की समस्या हो या फिर अपरार सब इस जन संख्या विस्पोट के हिस्से हैं विधयायोक की माने तो विकास के लिए जन संख्या नियंत्रण बेहत जरूरी है जिसे अब सरकार भी कह रही है कि विकास तभी होगा जब जन संख्या पर नियंत्रण होगा इसी परिपेक्ष में आज विश्व जनसंख्या दिवस के मौके पर उत्तर प्रदेश की योगी आधितनाद सरकार ने 2021-30 के लिए नई जनसंख्या नीति की घोशना की है ये नीति ऐसे समय पर लाई गई जब राज्य में अगले साल विधान सभा चुनाओं होने वाले हैं ऐसे में ये मुद्दा चुनाओं से पहले राजनेतिक मुद्दा जरूर बनने वाला है जनता टीवी के लिए विशालत रिपाठी की रिपॉर्ट इसे के साथ इस बुलिट में फिलाल इतना ही खबरों का सफर लगातार चारी है जनता टीवी पर नमस्कार